बिस्मिल्ही रह्मान रहीम आज बनाएंगे अचारी गवार की फली इसके लिए चाहिए पासो ग्राम गवार की फली तीनसो ग्राम टमाटर तीन से चार हरी मिर्ष थोड़ा सा धनिया बत्ता वन टीस्पून लाल मिर्ष पॉंडर, हाफ टीस्पून से कम नमक, थोड़ी सी हल्दी, वन टीस्पून अद्रक लहसून का पेस्ट, 50 ml अचार का ओल एक पैन ले लें और उसमें 50 ml ओल आड़ करें पहले उसमें हरी मिर्ष आड़ करें गमार की हली आड़ करें भली को 15 मिनट्स के लिए कवर कर दें और लो फ्लेम पर रखें भली इसी के मॉइस्चेर में पकेगी पंद्रा मिनट बाद भली को मिक्स करेंगे ताके जलेना नीचे से में पाल भूरे में आड़ की स्पून अद्रा कली स्पून का पेस्ट दालें गए थोड़ी सी हल्दी दालेंगे वन टीस्पुन लाल मीश पॉडर दालेंगे और थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे और थोड़ी देर के लिए पॉडर दालेंगे अभी फ्राई हो चुकी है हम इसमें टमाटर आड़ करेंगे यह तीन सो ग्राम टमाटर है इसको मिक्स करकर टमाटर पकने के लिए कवर कर देंगे 10 मिनट बाद कवर हटाकर इसको मिक्स करेंगे और 10 मिनट के लिए कवर करेंगे कवर करकर बीच में एक दो बाद मिक्स करना चाहिए नहीं तो टमाटर नीचे से जल जाएगा स्टार्टिंग से एंड तक फली को लो फ्लेम पर ही बनाया है मीडियम या हाई फ्लेम पर नहीं रखा है अभी फली में अचार का ओयल एट करेंगे यह आम के अचार का ओयल है इससे बहुत अच्छा जाएखा आता है ओयल दल कर दो मिनट तक भूनेंगे अभी हमारी अचारी गवार की भली रिडी है इसको सर्व करेंगे इसको लाइक शेर सब्क्राइब जरूर करें अच्छा है